नमस्कार, अपन jharkhand में आपका स्वागत। मैं राहुल ओझा आपके साथ। रांची कांग्रेस भवन में पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक हुई। इस बैठक की अध्यक्षता कोऑर्डिनेशन कमेटी के चेयरमैन अविनाश पांडे ने की। बैठक में मंत्री बादल पत्रलेख, कांग्रेस कार्यकारी अध्यक्ष गीता कोड़ा, बंधु तिर्की, सुखदेव भगत सहित कोऑर्डिनेशन कमेटी के अठारह नेता शामिल हुए। बैठक के बाद jharkhand कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा कि सूबे में राजनीतिक गतिविधि पर बहुत जल्दी स्थिति साफ होने वाली है और कांग्रेस का पूर्ण रूप से इस गठबंधन सरकार को समर्थन है। BJP पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भ्रम फैलाने की कोशिश की जा रही है। जहां गैर BJP सरकार है वहां पर भ्रम फैलाने की कोशिश हो रही है, जिससे जो प्रमुख समस्या देश के सामने है वहां से लोगों का ध्यान भटकाया जाए। अविनाश पांडे ने कहा कि गठबंधन की सरकार बहुमत में है और मजबूती के साथ अपने पांच साल पूरे करेगी। वहीं बैठक में मुख्य तौर पर पार्टी की सदस्यता अभियान पर चर्चा हुई और इस अभियान को सफल बनाने को लेकर पार्टी कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों को धन्यवाद दिया गया। साथ ही हाल ही में हुए चिंतन शिविर और चौबीस जिलों में संवाद कार्यक्रम आयोजित किया गया था। साथ ही आने वाले समय में कौन-कौन से कार्यक्रमों पर पार्टी को ज्यादा जोर देना है और जिला स्तर पर जो सम्मेलन हुए हैं उसके सुझाव के मुताबिक वहां पर संगठन को कैसे मजबूत करना है, इस पर भी चर्चा हुई। वहीं पंचायत चुनाव के चुने हुए जनप्रतिनिधियों की जिम्मेवारी को लेकर जून महीने में एक सम्मेलन आयोजित करने को लेकर बैठक में चर्चा की गई।
की वर्तमान परिस्थिति में हाल ही में जो संगठन के चुनाव होने जा रहे हैं, उससे संबंधित जो हमारी सदस्यता अभियान बहुत ही सफलतापूर्वक पूरे प्रदेश में सदस्यता अभियान जो चलाया गया, उसकी सफलता हेतु प्रदेश कांग्रेस कमेटी का मैं यहाँ अभिनंदन करता हूँ। हमारे सभी कार्यरत नेतागणों का, हमारे प्रखंडों के और जिला पदाधिकारियों का, कि सब लोगों ने बढ़ चढ़कर इस सदस्यता अभियान में भाग लिया और प्रदेश के अंदर में एक रिकॉर्ड मेंबरशिप करके कांग्रेस के विस्तारित होने वाले इस कार्यक्रम में एक भारी मदद की।
संदीप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। संदीप, कांग्रेस इन दिनों लगातार एक्टिव नजर आ रही, कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक हुई, सदस्यता संगठनात्मक जो मजबूती है उसको लेकर के चर्चा की गई है और क्या कुछ बातें हुई और किस तरीके से कांग्रेस अपना विस्तार jharkhand में कर रही है।
जी, यदि विगत कुछ दिनों की बात करें तो लगातार जो प्रभारी हैं कांग्रेस के jharkhand प्रभारी अविनाश पांडे, उनका दौरा जारी है और जब से उनको प्रतिनियुक्त किया गया है jharkhand प्रभारी के रूप में, और कल भी वे दो दिवसीय दौरे पर jharkhand पहुंचे हैं और रांची पहुंचने के बाद ही वे सीधे कांग्रेस भवन गए थे, जहां पे कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक में वे शामिल हुए, क्योंकि कोऑर्डिनेशन कमेटी की अध्यक्षता जो प्रभारी हैं अविनाश पांडे वे हैं और उसमें 18 जो सदस्य हैं वे भी इस बैठक में शामिल हुए थे। तो लगातार कह सकते हैं कल मैराथन बैठक चली है कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक के बाद जिला के जो पदाधिकारी हैं उनसे मुलाकात की है और आज उनके दौरे का दूसरा दिन है, यानी आज सुबह से ही कह सकते हैं आज भी बैठक का दौर जारी होगा और इसमें जो पंचायत लेवल के जो लोग पदाधिकारी हैं, जिले के जो पदाधिकारी हैं, संयोजक हैं, वहीं जो एक नई कमेटी बनाई गई थी सदस्यता अभियान के लिए, वे सभी इस बैठक में शामिल होंगे और कहीं ना कहीं समीक्षा की जाएगी कि जो पार्टी की ओर से सदस्यता अभियान चलाया गया था और जो 15 लाख लोगों को जोड़ने की जो मुहिम थी उसमें अब तक जो कितने लोग जुटे हैं। हालाँकि यदि कुछ दिनों की पहले की बात करें तो सात लाख से ऊपर जो नए सदस्य थे उनको बनाया गया है कांग्रेस के द्वारा। और कल अविनाश पांडे ने इसकी तारीफ भी की थी कि जो शीर्ष के नेता हों या फिर प्रखंड स्तर के नेता हों, बूथ के लेवल के जो पार्टी से जुड़े हुए हैं, उनको सभी को बधाई दी है कि इतने कम समय में उन्होंने जो टारगेट था लोगों को जोड़ने का पार्टी से, उसमें कहीं ना कहीं कामयाबी हासिल की है। और जिस तरह से लगातार कह सकते हैं संवाद कर रहे हैं अविनाश पांडे, जो जितने भी कार्यकर्ता हैं, छोटे लेवल के कार्यकर्ता हों या बड़े पार्टी के जो सदस्य हैं, सभी को वही तरजीह दे रहे हैं और सभी से जानने की कोशिश कर रहे थे कि और क्या बदलाव किया जा सकता है ताकि jharkhand में पार्टी को और मजबूती प्रदान की जाए। और यही वजह है कि लगातार अविनाश पांडे जब से उनको jharkhand प्रभारी बनाया गया था तब से वे jharkhand का दौरा भी कर रहे हैं, लोगों से मिल भी रहे हैं, समझने की कोशिश भी कर रहे हैं कि आखिर दिक्कतें कहाँ थी और उसे कैसे दूर किया जाएगा। और इन सब चीज़ों में कहीं ना कहीं कामयाब भी होते नजर आ रहे हैं अविनाश पांडे। यही वजह है कि पार्टी की ओर से जितने भी कार्यक्रम चलाए गए, चाहे वह चिंतन शिविर हो, संवाद का कार्यक्रम हो या फिर महंगाई के विरोध में जो प्रोटेस्ट रहा है, सब में जो इनके बड़े नेता हों या फिर जो छोटे कार्यकर्ता, सभी ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और सभी कार्यक्रमों को सफल बनाया है। आज शाम तक अविनाश पांडे रांची में ही रहेंगे और कह सकते हैं कांग्रेस भवन में भी आज दिन भर उनकी जो बैठक है वह है, बैठक आहूत है। और इस बैठक में जितने जो संगठन की जो जिम्मेवारी सौंपी गई है लोगों को, उन सभी के साथ वे संवाद कर रहे हैं ताकि पार्टी को और मजबूती प्रदान की जाए और कैसे और पार्टी को विस्तार किया जाए, इस पर विशेष रूप से फोकस है अविनाश पांडे का। जी।
संदीप, एक चीज की चर्चा और चल रही थी कि जो कांग्रेस पार्टी है सरकार से बहुत बन नहीं पा रहा है, कोऑर्डिनेशन नहीं, तालमेल नहीं बैठ पा रहा है जेएमएम से, इसको लेकर भी BJP लगातार हमलावर रही है। लेकिन जो बयान सामने आया उस पर विराम लगाने की कोशिश की गई है कि हम पूरी तरीके से पूरा जो कार्यकाल है वो पूरा करेंगे जेएमएम के साथ, कहीं कोई मतभेद या फिर कोई कोऑर्डिनेशन की कमी नहीं है। क्या इसको भी लेकर के पाटने की जो कोशिश है वो अविनाश पांडे करते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि लगातार कांग्रेस के ही कई जो नेता हैं वो उन्होंने शिकायत की थी कि हमारी बात नहीं सुनी जाती है।
जी, यदि इस मुद्दे पे बात करें तो कल अविनाश पांडे ने साफ किया है कि जो गठबंधन की सरकार है और कांग्रेस भी उसमें हिस्सेदार है गठबंधन में, और समन्वय पूरी तरह सरकार के जितने भी तीन घटक दल है इस गठबंधन में, तो कहीं ना कहीं समन्वय स्थापित है, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। और यदि कोई भी पार्टी या गठबंधन कोई भी पूरी तरह से खुश नहीं हो सकता है तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जरूर होता है, पर समन्वय की कहीं भी कमी नहीं है और इस गठबंधन को कहीं से खतरा नहीं है। हालाँकि उन्होंने दूसरी ओर अपने जो पार्टी के विधायक हैं उन पर भी यह साफ कहा है कि जो पार्टी के विधायक हैं सभी एकजुट हैं और किसी तरह की दरार नहीं है, किसी को कोई शिकायत नहीं है। हालाँकि उन्होंने मुख्यमंत्री से भी मिलने की बात कही थी, क्योंकि इससे पहले भी वे jharkhand आना चाह रहे थे और उन्होंने साफ कहा था कि मुख्यमंत्री से मुलाकात करेंगे और जो कॉमन जो उस समय चुनाव के समय जो एजेंडे पार्टी की है उन एजेंडों को कैसे अमली जामा पहनाया जाए ताकि जो जनता है वहां तक उन जो आ, आ, कह सकते हैं जो एजेंडा था उनको पहुंचाया जा सके।
हम्म।
इस मुद्दे पर वे मुख्यमंत्री से जरूर बात करने चाह रहे थे। हालांकि मुख्यमंत्री अभी नहीं है राज्य में, पर उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि मुख्यमंत्री जब भी आते हैं तो जो भी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है और जो एजेंडे थे जब चुनावी चुनाव के समय पार्टी ने तय किया था, उन एजेंडों को कैसे फलाभूत किया जाए राज्य में, उस पर जरूर चर्चा होगी और थोड़ा बहुत जरूर समय लगेगा, क्योंकि कोरोना की वजह से इधर दो वर्ष देखा जाए तो बहुत से कार्य बाधित हुए और सरकार ने कोरोना के तहत भी एक लोगों को जो योजना है उसका लाभ पहुंचाने की कोशिश की है, पर कई सारे अभी भी कार्य बाकी हैं जिनको करना है।
हम्म।
तो अविनाश पांडे ने साफ कहा कि कहीं गठबंधन में किसी तरह की कोई दरार नहीं है और उनके जो पार्टी के विधायक हैं वे भी एकजुट हैं और या जो गठबंधन की सरकार है आने वाले जो, जो इनका पाँच साल का कार्यकाल है, पाँच साल का कार्यकाल ये पूरा करेंगे और राज्य के हित में जो भी निर्णय है वे इस गठबंधन की जो सरकार है वह मिलकर लेगी। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया संदीप तमाम जानकारी के लिए। तो कांग्रेस भवन में पार्टी कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक हुई, जिसमें कई अहम मुद्दों पर चर्चा की गई और अविनाश पांडे आज भी मौजूद हैं और पार्टी नेताओं से बातचीत की जाए।